आप सभी बच्चों को नमस्कार। प्यारे बच्चों, इस समय हम लोग पवन दूतिका का अर्थ पढ़ रहे हैं। इसके पहले हम लोग पवन दूतिका के छह छंदों का अर्थ पढ़ चुके हैं। अगर आपको इसके पहले के अर्थों को जानना है तो मेरे चैनल के Playlist में जा कर के वहाँ से पढ़ सकते हैं। ठीक है, आज हम लोग पवन दूतिका का जो शेष हिस्सा है, यानी कि सातवें छंद से आगे का अध्ययन हम लोग करेंगे। और हाँ, आप लोगों को मैं ये बता देना चाहता हूँ, मैं साहित्यिक हिंदी के लिए और सामान्य हिंदी के लिए, दोनों हिंदी के लिए मैं पाठ्यक्रम अपने YouTube channel पर अपलोड कर रहा हूँ। उसका मैं अलग-अलग Playlist भी बना दूंगा, जिससे साहित्यिक हिंदी वालों के लिए कोई असुविधा नहीं होगी और सामान्य हिंदी वालों के लिए भी कोई असुविधा नहीं होगी। यहाँ तक कि मैं थंबनेल पर भी लिख दूंगा कि जो चैप्टर साहित्यिक और सामान्य दोनों हिंदी के लिए है वो दोनों का थंबनेल पर रहेगा, और जो केवल सामान्य के लिए है वह केवल उस पर सामान्य हिंदी ही लिखा रहेगा, जो केवल साहित्यिक के लिए साहित्यिक हिंदी लिखा रहेगा। बात समझ में आ गई? चलिए, अब आपका ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग सीधे अपने टॉपिक पे आते हैं। तो इसके पहले जो छः छंद में हम लोग पढ़ चुके हैं कि राधिका जी पवन को अपनी दूतिका बना करके वो भेजती हैं श्री कृष्ण के पास, और रास्ते में जो जो लोग मिल मिलेंगे, जो श्रमित लोग, थके लोग मिलेंगे, उनसे वह निवेदन भी करती है कि उनके लिए तुम जा करके उनके अगर थके हुए हैं तो उनको स्पर्श करके, स्नेह का लेपन करके उन्हें शांति प्रदान करना वगैरह वगैरह, इसके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। अब यहाँ देखिए आगे राधिका जी क्या कहती हैं उस पवन से, लज्जाशीला पथिक महिला जो कहीं दृष्टि आए, कहती हैं कि हे पवन, तू मथुरा जा रहे हो मेरा संदेशा लेकर के मेरे श्री कृष्ण के पास, तो रास्ते में अगर कोई लज्जाशील महिला पथिक, माने महिला राहगीर, अगर कोई लज्जाशील महिला जो रास्ते से जा रही हो, लज्जाशील हो, सुशील हो, सभ्य हो, अगर ऐसी महिला तुमको दिखे, जो कहीं दृष्टि आए, जो तुमको कहीं दिखे, तो क्या करना, होने देना विकृत वसना न तू उस सुंदरी को, उस सुंदरी को, उस नारी को, उस, इस लज्जाशील स्त्री को तो विकृत वसना मत होने देना। विकृत वसना का मतलब क्या हुआ, तुम उनके वस्त्रों को उड़ाना मत, क्योंकि वस्त्र को उड़ा दोगे तो उसका एक तरह से लज्जा जो है कि भंग हो जाएगा ना, क्योंकि वह अपने सारे बदन को वस्त्रों से ढकी हुई है, तो ऐसा ना हो कि तुम तेज हवा चला करके उसको विकृत वसना कर देना, माने उसके वस्त्रों को उड़ा देना, जिससे उसको दिक्कत पैदा हो, तो ऐसा तुम्हें नहीं करना है। बात समझ में आ गया? वो कहती है कि हे पवन, जब तुम जाना मथुरा के मार्ग पर, जब तुम जाना, तो अगर रास्ते में कोई लज्जाशील महिला लज्जाशील कोई राही पथिक दिखाई दे, कहीं नजर आए, तो तुम उसको विकृत वसना मत होने देना। उस सुंदरी को, उस उस स्त्री को तो विकृत वसना माने उसके वस्त्रों को अपने हवा के झोंक से उड़ाना मत, उसके शील को, उसके मान मर्यादा को बचाए रखना। आगे कहती है जो थोड़ी भी भ्रमित श्रमित हो वह गोद ले श्रांति खोना। कर कर रही है राधिका जी, अगर वह थोड़ा सा भी थका हुआ तुमको दिखाई दे, अगर थोड़ी सी भी थकावट महसूस हो तुमको कि वो महिला थकी हुई है, तो क्या करना, गोद लेकर, अपनी गोद में लेकर के उसकी श्रांति को खोना, माने उसके जो है कि जो थकावट है उसके थकावट तुम क्या करना, समाप्त कर देना। कहती हैं अगर रास्ते में तुमको कोई लज्जाशील महिला दिखाई दे तो तुम उसको विकृत वसना मत करना, माने तू उसके वस्त्रों को मत उड़ाना, उसको उसके शील को हमेशा बचाए रखना, उसके लज्जा को बचाए रखना, उसकी मर्यादा को बचाए रखना। और अगर वह थोड़ी सी भी थकी हुई महसूस हो तो उसको अपने गोद में ले करके उसके थकावट को तू दूर कर देना। और क्या करना, होठों की औ कमल मुख की, कितना सुंदर वर्णन किए हैं, उसके होठों का और कमल मुख, कमल जैसे सुंदर मुख की म्लानताएं, माने उसकी मलिनता को, थकावट के कारण आदमी उदास हो जाता है, मलिन हो जाता है, तो ही करें उसकी मलिनता को क्या करना, तू मिटा देना। उसके होठों की, उसके कमल जैसे सुंदर मुख की मलिनता को, थकावट के कारण अगर उसका मुख मलिन दिख रहा हो तो उसकी मलिनता को क्या करना, तू मिटा देना। ठीक है, चलिए आगे क्या कहती है, आठवां देख लिया जाए। कोई क्लांता कृषक ललना, कोई क्लांता कृषक ललना खेत में जो दिखावे, धीरे उसके परस, धीरे धीरे परस उसकी क्लांतियों को मिटाना। जाता कोई जलद यदि हो व्योम में तो उसे ला छाया द्वारा सुखित करना तप्त भूतांगना को। बहुत सुंदर वर्णन किए हैं, बहुत सुंदर वर्णन किए हैं। देखिए कह रहे हैं कोई क्लांता, क्लांता माने होता है दुखी होना, क्लांत माने क्या होता है आप जानते हैं, क्लांत माने क्या होता है, दुखी होना, यानी कि कोई क्लांत कृषक ललना, कृषक ललना, अगर कोई कृषक माने होता है किसान और ललना माने होता है स्त्री या पत्नी, माने कोई किसान की स्त्री जो दुखी हो, मतलब जिसे आप जाहिर सी बात है धूप में अगर कोई भी कृषक या कृषक की अगर स्त्री काम कर रही, कृषक की पत्नी काम कर रही है, तो धूप के कारण जो कि वो दुखी तो होगी ही, उसी की बात बता रहे हैं। अगर कोई कृषक ललना, कोई किसी किसान की पत्नी अगर तुमको खेत में दुखी दिखाई दे, क्लांता दिखाई दे, दुखी दिखाई दे, तो क्या करना, धीरे धीरे परस उसकी, परस माने स्पर्श करना, परस माने क्या होता है, स्पर्श करना। तो तू धीरे से उसको स्पर्श करके क्लांतियों को मिटाना, उसके क्लांतियों को क्या करना है, तुम्हें मिटा देना है। धीरे धीरे स्पर्श करके उसके क्लांतियों को क्या करना है, उसके दुख को क्या करना है, मिटा देना है। आगे कहते हैं, जाता कोई जलद यदि हो व्योम में तो उसे लाकर। चूंकि धूप है, सूर्य की प्रचंड गर्मी है, तो कहती हैं अगर तुमको व्योम में, आकाश में जलद माने बादल का, कोई बादल का टुकड़ा जा रहा, कोई बादल तुमको दिखाई दे आकाश में, तो क्या करना, उस बादल को ला करके और सूर्य से ढक देना, ताकि उस कृषक ललना को, उस किसान की पत्नी को शांति महसूस हो, सुख की अनुभूति हो, और वह जो मतलब धूप से तप्त हो रही है उसको शांति मिले। ठीक है ना। आगे कहती हैं छाया द्वारा, इसका वर्णन कर दी है नीचे, छाया द्वारा सुखित करना तप्त भूतांगना को। वो राधिका जी पवन से कहती हैं तो उस जलद की छाया से, मतलब उस बादल की छाया से क्या करना, सुखित करना, उसको सुख प्रदान करना। तप्त भूतांगना को, तप्त माने होता है गर्मी, तप्त माने क्या होता है, सूर्य की गर्मी से, गर्मी से भूतांगना माने माने गर्मी से तप्त, माने गर्मी से व्याकुल, किसको, स्त्री को, गर्मी से व्याकुल भूतांगना को, गर्मी से व्याकुल स्त्री को क्या करना, तू उस बादल की छाया से सुख प्रदान करना। समझ में आ गया? आशा है कि समझ में आ गया होगा। कहीं कोई दिक्कत होगा तो आप बता दीजिएगा। नीचे के दो लाइन फिर से देखिए, कहते हैं कि अगर, अगर कोई कृषक ललना, अगर कोई कृषक ललना तुमको खेत में दिखाई दे तो क्या करना, अपनी, अपना स्पर्श करके उसके दुख को मिटा देना। और अगर कोई बादल का टुकड़ा जा रहा हो आकाश में तो क्या करना, उसको ला करके छाया प्रदान करना, और छाया प्रदान करके उसको सुख प्रदान करना। और उसके गर्मी से अगर वह तप्त है, गर्मी से व्याकुल है, तो उस गर्मी से व्याकुल स्त्री को, उस गर्मी से व्याकुल महिला को सुख प्रदान करना, शांति प्रदान करना। आगे देखिए, आगे कहते हैं जाते जाते पहुंच मथुरा धाम में उत्सुक उत्सुका हो, न्यारी शोभा वर नगर की देखना मुग्ध होना, तू होवेगी चकित लख के मेरु से मंदिरों को, आभा वाले कलश जिनके दूसरे अर्क से हैं। कितना सुंदर वर्णन किए हैं, थोड़ा सा देखिए। कहती हैं अब जब तुम मथुरा पहुंच जाना तो क्या करना, जाते जाते पहुंच मथुरा, जब तुम मथुरा पहुंच जाना तो निश्चित है तुम जाते जाते उत्सुक होकर के तुम मथुरा के नगर के शोभा को देखने लगोगी, क्योंकि मथुरा नगरी इतनी सुंदर है कि तुम मथुरा जाते जाते ही मथुरा धाम में, मथुरा नगर में जाते जाते ही तो उत्सुक होकर के तो क्या करोगी, न्यारी शोभा वर नगर की। उस वर मन होता है श्रेष्ठ और नगर माने नगर, उस श्रेष्ठ नगर या सुंदर नगर कह सकते हैं। उस सुंदर नगर की न्यारी, न्यारी माने वही सुंदर होता है, न्यारी शोभा, उस सुंदर नगर की न्यारी शोभा को तुम देखना और उस पर मुग्ध हो जाना, क्योंकि तुम देखोगे भी और उस पर मुग्ध भी हो जाओगी, ये मुझे पूरा विश्वास है, क्योंकि मथुरा नगर इतना सुंदर है कि उस श्रेष्ठ नगर की न्यारी शोभा को देख करके तुम बिल्कुल मंत्रमुग्ध हो जाओगी। आगे कहते हैं, दूसरे तीसरी चौथी लाइन देख लिया जाए। कहते हैं हरिऔध जी कहते हैं, मतलब राधिका जी के द्वारा कहलवाते हैं कि तू होवेगी चकित लख के मेरु से मंदिरों को। कह रहे हैं तू जो है, लखना मन होता है देखना, मेरु माने होता है सुमेरु पर्वत। वर्ड मीनिंग भी जानते रहें, आ, कोशिश करें आप लिखने के लिए बढ़िया रहेगा, कॉपी और कलम लेकर के बैठे। लखना मन होता है देखना और मेरु माने सुमेर पर्वत। कह रहे हैं सुमेर पर्वत जैसे सुंदर मंदिरों को देख करके तू क्या हो जाओगी, चकित हो जाओगी। क्योंकि सुमेर पर्वतों में सबसे सुंदर अगर कोई पर्वत है वह सुमेरु है, ठीक है ना। तो कहते हैं सुमेर पर्वत जैसे सुंदर मंदिरों को तू देख करके चकित हो जाओगी। आभा वाले कलश जिनके, उस मंदिर के ऊपर जो कलश हैं, जैसे मंदिर के ऊपर जो कलश होता है उसके ऊपर त्रिशूल वगैरह का, त्रिशूल वगैरह का जो प्रतीक होता है, त्रिशूल उस पर रहता है, तो कलश जो होता है, ठीक है ना, उसकी बात कर रहे हैं कि जो आभा देने वाले, आभा बिखेरने वाले जो कलश हैं दूसरे अर्क से हैं। बहुत सुंदर वर्णन। अर्क माने होता है सूर्य, वह दूसरे सूर्य की भांति प्रतीत होते हैं, दूसरे सूर्य की भांति दिखाई देते हैं। यानी कि मंदिरों के ऊपर जो कलश हैं, सुनहरे रंग के जो कलश हैं, वह कलश जो है ऐसा प्रतीत होता है कि कोई दूसरा सूर्य यहाँ उग आया हो, इतना सुंदर वह वो कलश दिखाई देता है। उस कलश का सौंदर्य इतना सुंदर है, ठीक है ना। फिर से इसको देख लीजिए एक बार। कहती हैं कि हे पवन, जब तू मथुरा जाना तो जाते जाते तू मथुरा नगर को उत्सुक होकर के देखना, क्योंकि वो मथुरा नगर इतना सुंदर है कि तू उत्सुक होकर देखना शुरू ही कर दोगी। और उस सुंदर नगर की, ठीक है ना, न्यारी शोभा को देख करके तुम मुग्ध हो जाओगी और वहाँ के सुमेर पर्वत जैसे मंदिरों को देख करके चकित हो जाओगी और उस मंदिरों के ऊपर जो कलश बने हुए हैं वह कलश जो है दूसरे सूर्य की भांति प्रतीत होते हैं और आभा बिल्कुल दूसरे सूर्य की भांति आभा बिखेरते हैं। उसको देख करके तुम निश्चित है कि भाव विभोर हो जाओगी। आगे कहते हैं, देखे पूजा समय मथुरा मंदिरों मध्य जाना। अब आगे उसको निर्देश देते हुए कहती हैं कि देखना कि पूजा के समय, तुम पूजा के समय मथुरा के मंदिरों में चली जाना। मथुरा में जितने मंदिर हैं, मंदिर में जब पूजा का समय हो जाए तो हे पवन, तू मथुरा के मंदिरों के बीच में, मथुरा के मंदिरों में चली जाना। नाना वाद्य मधुर स्वर की, नाना वाद्यों मधुर स्वर की, माने नाना प्रकार के, अनेक प्रकार के, मतलब मधुर वाद्य यंत्रों के स्वर की मुग्धता को बढ़ाना। यानी जब मंदिर में जब आरती होता है, पूजा होता है, तो विभिन्न प्रकार के वाद्य यंत्र बजते हैं, बहुत ही मृदुल ढंग से, बहुत ही मृदुल आवाज़ में बजते हैं। उसी की बात बता रहे हैं कि तू जो है पूजा के समय मथुरा के मंदिर में चली जाना और नाना प्रकार के, विभिन्न प्रकार के मधुर वाद्य यंत्रों की स्वर की मुग्धता को तू और अपनी उपस्थिति से बढ़ा देना। वो तो बहुत सुंदर आवाज़ निकलता ही है वहाँ के वाद्य यंत्रों से, लेकिन तू वहाँ पहुँच करके और भी उस उसकी मुग्धता को, उसकी मोहकता को बढ़ा देना। आगे कहती हैं किवा लेके रुचिर, किवा मन होता है अथवा, किवा का मतलब क्या होता है अथवा, अथवा जो है क्या करना, रुचिर तरु के, रुचिर माने होता है सुंदर, तरु माने क्या होता है पेड़, तो अथवा जो है तो सुंदर पेड़ के शब्दकारी फलों को, शब्दकारी फल का मतलब क्या होता है इसको समझिए, माने आवाज करने वाले फल। शब्दकारी फल का मतलब क्या होता है, आवाज करने वाले फल। फल जैसे कोई फल सूख जाता है और उसका जो बीज होता है तो नहीं बजता है, उसके अंदर आवाज़ आती है थोड़ा सा हिलाने पे, वही बात बता रहे हैं। तो राधिका जी कहती हैं कि हे हवा, अथवा तू ये करना, किवा मन होता अथवा, अथवा तू सुंदर पेड़ के सूखे हुए बजने वाले फलों को लेकर धीरे धीरे मधुर रव से, रव माने होता है स्वर, आवाज, ध्वनि, रव माने क्या होता है स्वर यानी आवाज। तुम मधुर आवाज धीरे धीरे मधुर स्वर से मुग्ध हो, हो बजाना, तुम मुग्ध हो करके तुम भी उसमें बजाते रहना, क्योंकि वाद्य यंत्र तो बज ही रहे हैं, लेकिन तू सुंदर पेड़ों के सूखे हुए फल को, ऐसा फल जिसको हिलाने पे बजाने पे आवाज़ आती हो, ऐसे फलों को तुम लेकर के चले जाना और उन मंदिरों में मुग्ध होकर के तू उन फलों को उन वाद्य यंत्रों के साथ मिला करके बजाती रहना। कितना सुंदर वर्णन किया गया है, देखिए, ठीक है ना। आशा है कि आपको बहुत अच्छे ढंग से समझ में आ रहा होगा। कहीं कोई दिक्कत होगा तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। आगे देखिए, देखेगी तू जलद तन को जा वही तदगता हो, होंगे लोने नयन उनके ज्योत उत्कीर्णकारी, मुद्रा होगी वरवदन की मूर्ति सी सौम्यता की, सीधे सीधे वचन उनके सिक्त होंगे सुधा से। कहती हैं, देखिए कितना सुंदर वर्णन किया है पहली लाइन में, बिल्कुल एकदम लक्षणा के रूप में यहाँ प्रयोग किया गया है, लक्षित करके भगवान श्री कृष्ण को बताया गया है, उनका नाम न रख करके जलद तन को कहती है राधिका जी, कहती हैं पवन से कि हे पवन, जब तुम जलद तन को देखोगी, जलद तन, जलद माने बादल, तन माने शरीर, माने बादल घन जैसे शरीर वाले, अर्थात घनश्याम, अर्थात श्री कृष्ण। इसका अर्थ होगा जलद तन का मतलब होता है श्री कृष्ण, माने बादल के जैसे शरीर वाले जब तुम श्री कृष्ण को देखोगी तो जा वहीं तदगता हो, तो वहीं तदगता का मतलब होता है वहीं पर चले जाना, तदगता का मतलब होता है वहाँ पहुँचना। अरे तद माने वहाँ, गता माने जाना, गत माने गता माने जाना होता है। तो वहाँ तू वहीं पर क्या करना, चले जाना, जहाँ मेरे घनश्याम दिखेंगे, जहाँ मेरे जलद तन वाले बादल के समान शरीर वाले घनश्याम दिखेंगे, तू वहाँ क्या करना, चले जाना। होंगे लोने नयन उसके ज्योति उत, उत्कीर्णकारी। अब ये पहचान भी बता रही है कि तुम अभी श्याम को तो देखी नहीं हो, तुम मेरा संदेशा लेकर के जा रही हो, तो तू कैसे जानोगी कि वो श्याम कौन है। तो वही ऊपर की पंक्ति में, नीचे की पंक्ति में, ये पूरे चारों लाइन में वह उनके रूप सौंदर्य का वर्णन करके वो पवन से बताते हैं, ये ये उनकी पहचान, इसे तुम पहचान लोगे कि यही श्री कृष्ण है। कहती हैं होंगे लोने नयन उनके, लोने माने होता है बेटा सुंदर, लोने माने क्या होता है, सुंदर, ठीक है ना। नयन उनके सुंदर नयन, ज्योति उत्कीर्णकारी, ज्योति माने ज्योति समझते हैं प्रकाश, उत्कीर्णकारी माने होता है प्रकाशित होना, माने विकिरण होना, माने से ज्योति स्फुटित होना, ज्योति क्या होना, स्फुटित होना, माने एक तरह से प्रत्यावर्तन की जो क्रिया होती है वो होना। तो कहते हैं कि वह उनका नयन क्या होगा, सुंदर नयन होगा, और उनके नयन से जो है वह एक ज्योति स्फुटित होगा, ज्योति प्रकाशित होगी।
मुद्रा होगी वर वदन की मूर्ति सी सौम्यता की। उनकी मुद्रा कैसी होगी? वर वदन, वदन माने बदन नहीं है बेटा, देखना वदन नहीं है, वदन है, वदन, वदन मतलब मुख, वर मन होता है श्रेष्ठ, तो उनका जो श्रेष्ठ मुख है मतलब सुंदर मुख है, सुंदर मुख की मुद्रा कैसी होगी? मूर्ति सी, मूर्ति के समान होगी और उनके चेहरे पर सौम्यता झलकती रहेगी, उनके चेहरे पर सौम्यता झलकता रहेगा, यही उनकी पहचान है। सीधे साधे वचन उनके, उनके वचन कैसे होंगे? टेढ़े मेढ़े नहीं होंगे, सीधे साधे वचन होंगे। सिक्त होंगे सुधा से, सुधा मन होता है अमृत, और अमृत से सिक्त होंगे मन अमृत से भीगे हुए होंगे, अमृत से सिंचित होंगे, ठीक है ना। कहती हैं कि हे पवन, तुम कैसे जानोगे कि मेरे कृष्ण के पास तुम कैसे मेरा संदेशा पहुंचाओगे, तो क्या पहचान है, मैं तुम्हें बता रही हूँ। वह कहती है कि देखो, जब तुम देखोगी जिनका तन जलद के समान है, जिनका शरीर जो है कि बादल के समान है, तदगता हो, तो वहीं पर पहुंच जाना और ये देखना कि उनका सुंदर नयन जो है, उनके सुंदर आंखों से ज्योति स्फुटित हो रही है, माने एक प्यारी, एक मनोहर ज्योति, एक मनोहर कांत उत्पन्न हो रही है। मुद्रा होगी वरवदन की मूर्ति सी, कह रहे हैं उनके सुंदर मुख का जो मुद्रा, बिल्कुल जो सुंदर मूर्ति होती है, सुंदर मूर्ति के समान उनके मुख की मुद्रा होगी और उनके चेहरे पर एक सौम्यता, एक शालीनता झलकती रहेगी। सीधे साधे वचन, उनका वचन बिल्कुल सीधा साधा होगा। अगर कहीं किसी से बात कर रहे होंगे तो तुम देखना बिल्कुल सीधे साधे वचन से बात कर रहे होंगे, बिल्कुल बहुत सरल, बहुत मधुर ढंग से बात कर रहे होंगे और उनके बात में अमृत रस भीने हुए होंगे, उनके बातों में एक अमृत की भीनी भीनी खुशबू तुम्हें महसूस होगी। यही पहचान है कि वो मेरे प्यारे कृष्ण हैं। ठीक है, आइए आगे देखते हैं, बारहवां देखते हैं। नीले फूले कमल दलसी गात की श्यामल श्यामता है, पीला प्यारा वसन कटि में पहनते हैं फबीला, छूटी काली छूटी काली अलक मुख की कांति को बढ़ाती, सद सद्वस्त्रों में सद्वस्त्रों में नवल तन की फूटती सी प्रभा है। नीले फूले कमल, अब और भी पहचान बताती हैं कि मेरे प्यारे कृष्ण जो है कि नीले रंग के फूले हुए कमल के समान दिखाई देंगे। उनका शरीर क्या है? गात माने क्या है? शरीर। उनका शरीर क्या है? कमल दल। नीले फूले हुए कमल की पंखुड़ी के समान उनकी श्यामलता है। माने जितना श्यामल, नीले कमल का फूल होता है, दल मन होता है पत्ता, माने कमल की पंखुड़ी जिसको कह सकते हैं। नीले फूले हुए कमल की जो पत्ती होती है उसी तरह से उनके शरीर की श्यामलता होगी। पीला प्यारा वसन कटि में, वे अपने कटि माने कमर में पीला, पीले रंग का, प्यारा माने सुंदर, वसन माने कपड़ा या वस्त्र, वे अपने कमर में पीले रंग का वस्त्र पहनते फबीला, फबीला माने भी होता है सुंदर, अर्थ लिखते चलेंगे। फबीला माने क्या होता है? सुंदर, फबीला माने सुंदर। वे अपने कमर में पीला प्यारा सुंदर वस्त्र पहनते, पहनते है ना, पहनते माने पहनते हैं। वे अपने कमर में पीला रंग का सुंदर फबीला वस्त्र पहनते हैं। यहाँ प्यारा भी है, फबीला भी है, दोनों का अर्थ एक ही होगा, माने यहाँ प्यारा और सुंदर, प्यारा सुंदर पीला वस्त्र। ठीक है, आगे देखिए, आगे क्या है। छूटी काली अलक मुख की कांति को है बढ़ाती। देखिए छूटी काली अलक, छूटी काली अलक का मतलब क्या हुआ? जो, एक मिनट, छूटी काली अलक का मतलब, हम्म, अलक का मतलब होता है लट, बालों का जो लट होता है। काली माने काली समझ रहे हैं, ठीक है ना, मुख माने मुख पर, कांति माने शोभा बढ़ाती है। अब थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, जैसे किसी के चेहरे पर अगर पतला सा ऊपर से बाल का लट लटका हुआ हो तो चेहरे के सुंदरता बढ़ जाता है, चाहे बच्चे हों, चाहे कोई भी हो, युवा हो, युवती हो, कोई भी हो, तो वो जो है ऊपर से सिर से एक पतला सा काला लट माने बाल की छोटी सी लटें जब चेहरे पे जो झुकी हुई रहती हैं तो सुंदरता और बढ़ जाती है, चेहरे की कांति और बढ़ जाती है। वही बात वहाँ बता रही है, कहते कि मेरे प्यारे कृष्ण के जो है मुख पर काली अलग, ठीक है ना, एक काले बालों की लटें जो है वह उनके कांति को, उनके मुख के सौंदर्य को, उनके मुख के कांति को बढ़ाती है। सदवस्त्रों में नवलतन, सदवस्त्र, सदवस्त्र माने सुंदर वस्त्र, सदवस्त्र का मतलब क्या होता है? सुंदर वस्त्र। नवल तन की, नवल माने नया, तन माने शरीर, नवल तन की फूटती सी प्रभा है, प्रभा फूटती है माने उनके नए शरीर, नए शरीर मतलब सुंदर शरीर, नवल तन का मतलब सुंदर शरीर, उनके सुंदर शरीर पर जो सदवस्त्र, जो सुंदर वस्त्र पहने हैं उससे एक प्रभा, एक प्रकाश, एक आभा बिखेरती है, एक सौंदर्य की आभा बिखरती है। जो अपने सुंदर शरीर पर जो सदवस्त्र, अच्छे वस्त्र जो पहने हुए हैं उससे एक प्रभा बिखरती है, एक आभा बिखरती है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं तेरहवां।
सांचे ढाला सकल बपु है दिव्य सौंदर्यशाली, सतपुष्पों सी सुरभि उसकी प्राण पोषिका है। दोनों कंधे वृषभ वर से हैं बड़े ही सजीले, लंबी बाहें कलब सी शक्ति की पेटिका है। देखिए अर्थ देखते चलें तो बढ़िया रहेगा। वप माने होता है वप, वप, वप माने क्या होता है? वप माने शरीर, ठीक है ना। सौंदर्यशाली माने सुंदर, दिव्य माने दिव्य, समझते हैं। सांचे ढाला सकल बप, उनका सकल संपूर्ण शरीर जो है, उनका संपूर्ण शरीर सांचे में ढला हुआ प्रतीत होगा। उनका शरीर जो है ऐसा लगेगा कि किसी सांचे में ढला हुआ हो। और दिव्य सौंदर्यशाली, दिव्य चमक, उनके शरीर से एक दिव्य कांति फैलेगी और बहुत सुंदर सौंदर्यशाली माने बहुत सुंदर उनका शरीर है। उनके शरीर की पहचान बता रही है। उनका सुंदर शरीर जो है लगता है वह किसी सांचे में ढला हुआ है और वह बहुत ही दिव्य प्रतीत होती है, माने उससे एक दिव्य ज्योति प्रकाशित हुई प्रतीत होती है। सतपुरुष सतपुर पुष्पों सी सुरभि उसकी प्राण पोषिका। प्राण पोषिका का तात्पर्य होता है जो श्वास, श्वास की यहाँ बात है, जो श्वास वहाँ जो लेते हैं उनकी सांसों में सतपुष्पों सी सुरभि माने सैकड़ों पुष्पों का सुगंध है। उनके सांसों में सैकड़ों पुष्पों का सुगंध जो है महसूस होगा तुम्हें। वो जो उनकी आती जाती साँसें जो हैं, उनकी सांसों में ऐसा लगेगा कि सैकड़ों प्रकार के फूल की सुगंध उसमें बसी हुई हो, ठीक है। दोनों कंधे वृषभ वर से हैं बड़े ही सजीले, और उनके जो दोनों दोनों जो कंधे हैं, वृषभ माने होता है वृषभ, वृषभ माने जो श्रेष्ठ बैल होते हैं, साँड़ जिनको बोलते हैं, और वर मनता श्रेष्ठ, तो उनके कंधे जो हैं श्रेष्ठ वृषभ के समान बड़े सुंदर और सजीले हैं। जिस तरह से श्रेष्ठ वृषभ के कंधे होते हैं, मजबूत कंधे होते हैं, उसी तरह से हमारे श्री कृष्ण के दोनों कंधे भी जो है श्रेष्ठ बैल के समान। बैल का तात्पर्य यहाँ एक सुंदर साँड़ की बात बता रही है, एक बलिष्ठ बल बलशाली साँड़ की बात बताई जा रही है। तो एक सुंदर और श्रेष्ठ वृषभ के समान उनके दोनों कंधे हैं जो बहुत ही सजीले हैं। लंबी लंबी कलभ करसी शक्ति की पेटिका है। देखिए यहाँ हर एक चीज़ का उपमान जो दिए हैं, बिल्कुल नवीन उपमान का प्रयोग यहाँ किए हैं। उनकी बाहें, अब देखिए उनकी सांसों का कैसे तुलना किए हैं, सैकड़ों पुष्पों की सुगंध से। उनके कंधों की तुलना जो है सिंह के कंधे के समान न बता करके बहुत सारे कवि जो है कि सिंह के कंधे के समान बताते हैं, लेकिन इनको वृषभ वर के जैसा उदाहरण दिए हैं, ठीक है। यहाँ लंबी बाहें उनकी कैसी हैं, कलभ कर, कलभ कर, कर मन होता हाथ और कलभ मन होता हाथी, हाथी का हाथ अर्थात सूंड, हाथी का हाथ क्या है, सूंड है। तो कलभ कर उनकी लंबी बाहें जो हैं वह हाथी के सूंड के जैसी हैं, शक्ति की पेटिका, और उनकी बाहें शक्ति की पेटिका हैं, मतलब उनकी बाहें बहुत ही मजबूत हैं, बहुत शक्तिशाली हैं, शक्ति की भंडार हैं, ठीक है ना। हमारे श्री कृष्ण की लंबी बाहें हाथी के सूंड के समान है और वह जो है कि शक्ति की पेटिका है, उनकी उनके हाथ जो है बहुत मजबूत हैं, बहुत शक्तिशाली हैं। आगे देखिए, आगे हम लोग देखते हैं, चौदहवां देखा जाए। राजाओं सा सिर पर लसा दिव्य आपीड होगा, शोभा होगी उभय श्रुत में, स्वर्ण के कुंडलों की नाना रत्ना कलित भुज में, मंजू केयूर होंगे, मोती माला लसित उनका कम्बुसा कंठ होगा। वाह, कितना सुंदर वर्णन किए हैं, बहुत सुंदर। इसीलिए जो है कि अयोध्या सिंह उपाध्याय का जो ये चित्रण किए हैं राधा और कृष्ण के प्रेम का, वह किसी भी तरह से सूरदास से कम नहीं है, ठीक है ना। देखिए कितना सुंदर वर्णन किए हैं। अर्थ देखते चलें। राजाओं सा सिर पर लसा दिव्य आपीड, आपीड मन होता है मुकुट, जो राजा लोग पहनते हैं, जानते होंगे मुकुट। तो कहते हैं कि मेरे श्री कृष्ण के सिर पर आपीड, दिव्य आपीड माने एक बहुत ही दिव्य कांति वाला बहुत सुंदर मुकुट लसा माने सुशोभित होगा। कैसा? राजाओं जैसा। हमारे श्री कृष्ण के सिर पर एक दिव्य राजाओं जैसा दिव्य मुकुट सुशोभित होगा, ठीक है। और कहते हैं कि शोभा होगी उभय श्रुत में स्वर्ण के कुंडलों की। शोभा होगी उभय श्रुति में, श्रुत माने होता है कान, ध्यान रखिएगा, कान, उभय माने होता है दोनों। शोभा होगी उभय श्रुत माने उनके दोनों कानों में सुशोभित होगी क्या? स्वर्ण कुंडल, स्वर्ण के कुंडलों की, माने वह अपने दोनों कानों में सोने के कुंडल पहने होंगे, अर्थात उनके दोनों कानों में सोने की कुंडल सुशोभित होगी, ठीक है। आगे कहते हैं, क्या कहते हैं? नाना रत्नाकलित भुज में मंजू केयूर होंगे। नाना रत्नाकलित, नाना मने अनेक प्रकार के, रत्नाकलित मने रत्नों से जड़ी हुई, मतलब हीरे मोती जवाहरात पन्ना अनेक प्रकार के बेशकीमती रत्नों से जड़ी हुई। केयूर का अर्थ लिखिए, केयूर, केयूर माने बाजूबंद होता है, जो यहाँ हथेली के पास ये पहना जाता है, हथेली के पास जो पहना जाता है, ठीक है ना, उसको बाजूबंद बोलते हैं। तो कहते हैं, अब मंजू मने होता है सुंदर, अब भुज मने भुजा में। हमारे श्री कृष्ण जो है अपनी भुजा में, अपनी बाह में अनेक प्रकार से सुंदर रत्नों से जड़ी हुई क्या पहनेंगे? केयूर, माने बाजूबंद पहने हुए हैं, ठीक है ना। मोती माला लसित उनका कम्बुसा कंठ होगा। बहुत सुंदर वर्णन किए हैं। कम्बु माने होता है, कम्बु अर्थ लिखिए, कम्बु माने होता है शंख, अब कंठ माने होता है गला, तो कंठ जैसा गला। मोती माला लसित माने मोतियों की माला से सुशोभित होगी। उनका कंठ यानी उनका गला जो है कैसा है? कम्बु जैसा है, शंख के समान सुंदर है और वह मोतियों की माला से सुशोभित है, ठीक है ना। उनका कंठ शंख के समान सुंदर है और उनके कंठ में मोती की माला सुशोभित होती है। आगे कहती है, तेरे में है न यह गुण जो व्यथाएं सुनाए। कह रही है कि तेरे में न यह गुण जो व्यथाएं सुनाए। कह रहे कि हे पवन, तेरे में वह गुण नहीं है जो तुम मेरी व्यथा को, मेरी पीड़ा को मेरे श्री कृष्ण से कह दोगी, क्योंकि तुम्हारे पास मुख तो है नहीं, तुम वर्णन तो कर नहीं पाओगी। तो बता रही हैं कि क्या क्या तुम करोगी जिससे श्री कृष्ण को मेरी सुधि या हो जाएगी, मेरी याद आ जाएगी। तो वह बताती हैं कि तेरे अंदर तो ऐसा कोई गुण है नहीं जिससे तुम मेरी व्यथा को मेरे कान्हा से बता सकती हो। आगे कहती हैं, व्यापारों को प्रखर मति और युक्तियों से चलाना। प्रखर मति से, अपनी प्रखर मति से, व्यापार मने, व्यापार के यहाँ तात्पर्य है अपनी क्रियाकलाप, ठीक है ना, मने मेरी बातों को अपनी प्रखर मति और युक्तियों से, माने कोई भी युक्ति कर ले, कोई जतन कर लेना, कोई भी एक तरह से नहीं कहते कोई जुगाड़ लगा करके ये बात बता देना उनके तक पहुँच, किसी भी तरह से ये बात उनके तक पहुँचा देना। युक्ति का मतलब वही होता है। युक्ति का मतलब होता है कि किसी भी प्रकार का प्रयास, जतन करना, प्रयास करना, युक्ति करना, ठीक है ना। तो कह रहे हैं कि तुम अपनी प्रखर मति से विभिन्न प्रकार की युक्तियों से मेरे इस क्रियाकलापों को उनसे जरूर बताएं। क्रियाकलाप मतलब मेरी व्यथा को, मेरी व्यथा को उनसे किसी भी तरह से जा करके बतला देना। आगे कहती है बैठे, और वो तरीका भी बताती है राधिका जी इस पंक्ति में, कहती हैं बैठे जो हो निज सदन में मेघ सी कांति वाले। बार बार मेघ सी कांति वाले, जलद सी कांति वाले का वर्णन ये किए हैं, ठीक है ना। तो मेघ सी कांति वाले यानी बादल के समान कांति वाले मेरे श्री कृष्ण अगर अपने सदन में, निज सदन अपने घर में एकांत में बैठे हुए हो, अकेले बैठे हुए हो, तो क्या करना, तो चित्रों को इस भवन के, तो उस भवन में तुम चित्रों को क्या करना, ध्यान से देखना। तो चित्रों को इस भवन के ध्यान से देख जाना। तो ध्यान से देखना, उस भवन में जो चित्र लगे हुए हैं, जो चित्र टंगे हुए हैं, उसको तू ध्यान से देखना। और आगे कहते हैं क्या देखना, वह नीचे के पंक्ति में बता रही हैं। जो चित्रों में विरह विधुरा का मिले चित्र कोई, तुम देखना उस चित्र में विरह से पीड़ित नायिका, विरह विधुरा माने विरह से पीड़ित नायिका का, विरह से पीड़ित किसी स्त्री का कोई चित्र मिले, उन चित्रों में विरह से पीड़ित, विरह से व्याकुल किसी नायिका का चित्र मिले तो क्या करना, तो जा जाके निकट उसको, तो उस चित्र के पास जा करके और भाव से यूं हिलाना, और बड़े प्यार से, बड़े भाव से उसको धीरे धीरे इस प्रकार से हिलाना। कितना बढ़िया युक्ति बता रही हैं पवन को कि तुम श्री कृष्ण से मेरी व्यथा तो कर नहीं, कह नहीं सकती हो, तुम्हारे पास मुख है नहीं, तो करना क्या जिससे मेरी सुध याद आ जाएगी। तो करना ये कि तुम जाना, उस भवन में चित्रों को देखना, उन चित्रों में अगर कोई विरह से व्याकुल, विरह से पीड़ित किसी नायिका का कोई चित्र मिले, उस चित्रों को बड़े प्यार से, बड़े भाव से धीरे धीरे इस प्रकार हिलाना कि प्यारे होके चकित जिससे, तो मेरे प्यारे कृष्ण चकित होकर के चित्रों को और देखे, उस चित्रों को देखने लगे। मेरे प्यारे कृष्ण जो है चकित होकर के उस चित्रों को देखने लगे, क्योंकि जब तुम हिलाओगे तो उनका ध्यान भंग होगा, तो उनका ध्यान उस चित्र पर जाएगा, तो देखेंगे किसी विरह से व्याकुल नायिका के चित्र को जब देखेंगे तो आशा है यूं सूरत उनकी। कितना सुंदर वर्णन किया है, आशा है, तो हमें आशा है कि सूरत मने याद होना उनको हो सकेगी हमारी, हो सकता है कि हमारी याद आ जाए। माने उस विरह से पीड़ित महिला का, विरह से पीड़ित नायिका का जब चित्र देखेंगे तो हो सकता है कि मेरी सूरत, मेरी याद उनको हो जाए। ठीक है, आगे देखिए, आगे कहते हैं जो कोई भी इस सदन में चित्र उद्यान का हो और हो प्राणी विपुल उसमें घूमते बावले से, तो जाके सन्निकट उसके औ हिलाना, हिला के उसे भी देवात्मा को सूरत ब्रज के व्याकुलों की कराना। बहुत सुंदर वर्णन किया इसमें भी। देखिए कह रहे हैं जो कोई इस सदन में, मतलब उस घर में, जिस घर में मेरे प्यारे कृष्ण बैठे हुए, उस घर में तुम जाना, उस घर में तू और देखना। पहले तो विरह व्याकुल नायिका का चित्र हिलाने के बाद बता ही रही हैं, उसके बाद और भी क्या करना तुमको आगे बता रही हैं कि और तू क्या करना, चित्र उद्यान का हो, उसमें कोई किसी बागीचे का, किसी सुंदर बागीचे, किसी सुंदर उद्यान का चित्र तुमको दिखाई दे, और उस चित्र में आओ हो प्राणी विपुल, उसमें और उसमें बहुत से प्राणी माने बहुत से लोग उस उद्यान में, उस बागीचे में दिखाई दे, उस चित्र में मतलब बहुत से प्राणी बनाए हुए दिखाई दे, उसमें घूमते हुए बावले से, वो बावले से घूमते हुए दिखाई दे, मतलब उस बागीचे में बहुत से लोग, बहुत से प्राणी, प्राणी मतलब ये जीव जंतु, गायें, मोर, सब कुछ की बातें बता रही हैं, केवल मनुष्य की बात नहीं है। तो उसमें अनेक प्रकार के प्राणी जो है बावले होकर के घूम रहे हैं। तो जाके सन्निकट उसके, तो तू क्या करना, उस चित्र के पास जाना, सन्निकट जाना, और हिला के उसे भी, और उसको भी हिला हिला करके देवात्मा को, अर्थात श्री कृष्ण को संबोधित है, मेरे श्री कृष्ण को सूरत ब्रज की, सूरत माने याद, सूरत माने क्या होता है याद, ब्रज की याद व्याकुलों की कराना, माने ब्रज के व्याकुल ग्वाल बालों और गोपिकाओं की याद करा देना। कितना सुंदर वर्णन की है, ठीक है ना। उस देवात्मा अर्थात श्री कृष्ण को ब्रज के व्याकुल ग्वाल बालों की सूरत याद करा देना, ठीक है। तो आशा है कि यह आप लोगों को बहुत अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। और अभी शेष जो छंद है उसका हम लोग अगले वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि एक ही बार जब बनेगा तो वीडियो एक डेढ़ घंटे का हो जाएगा, तो शायद आपको उबाऊ लगने लगेगा। तो आज का वीडियो यहीं तक। आशा है कि आप लोगों को ये बहुत अच्छे ढंग से समझ में आ गया होगा। अगर कहीं कोई दिक्कत होगी तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जहाँ तक इसके काव्यगत सौंदर्य की बात हो तो काव्यगत सौंदर्य जो है मैं सबसे अंत में बता दूंगा, ठीक है। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।